दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रो कबड्डी लीग के आज के सेकंड मुकाबले के बारे में, जो कि खेला जाने वाला है UP Yoddhas versus Bengaluru Bulls के बीच में। फ्रेंड्स, ये जो मुकाबला खेला जाएगा रात को नौ बजे से होने वाला है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जानेंगे दोनों टीमों की पॉसिबल स्टार्टिंग सेवन के बारे में। और फ्रेंड्स, जब आपको याद होगा लास्ट जो मुकाबला हुआ था पुनेरी पलटन का, हमारी टीम ग्रैंड लीग जीतते जीतते बची थी सिर्फ और सिर्फ एक प्लेयर की वजह से। हालांकि वो मैंने आपको ऑप्शन भी दिया था और काफी लोगों ने उस ऑप्शन को लिया भी था और उनकी तो बहुत अच्छी रैंक आई थी। हालांकि मैं खुद नहीं ले पाया था थोड़ी सी टाइम की कमी के कारण, हालांकि मेरी भी रैंक बहुत अच्छी थी। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम एक एक चीज यहां पर कवर करने वाले, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया तो टेलीग्राम की जो लिंक है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, जल्दी से जाकर फॉलो कर लीजिएगा। बात कर लेते हैं यहाँ पर हेड टू हेड मुकाबलों के बारे में। फ्रेंड्स, अभी तक यहाँ पर दोनों टीमों के बीच में जो मुकाबले खेले गए हैं वो पंद्रह मुकाबले खेले गए। पंद्रह में से नौ मुकाबले बेंगलुरु बुल्स की टीम ने जीते, छह मुकाबले यूपी योद्धा की टीम ने जीते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हेड टू हेड रिकॉर्ड से तो नजर आ रहा है कि बेंगलुरु बुल्स की टीम ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, लेकिन इस सीजन में प्लेयर चेंज काफी हुए हैं तो ये रिकॉर्ड उतना ज्यादा मायने नहीं रखता है। बात कर लेते हैं दोनों टीमों की स्टार्टिंग सेवन के बारे में कि क्या स्टार्टिंग सेवन इस मैच में उतर सकती है दोनों टीमों की। तो चलिए सबसे पहले स्टार्टिंग सेवन पर एक नजर डाल देते हैं। तो यहां से आप देखोगे, सबसे पहले बात करें यूपी योद्धास की टीम से, तो भैया शाहुल कुमार का जो प्रदर्शन था बहुत लाजवाब रहा था लास्ट मुकाबले में, काफी कमाल का था। पांच टेकल पॉइंट इन्होंने अपने नाम किए थे। फिर यहां से हम बात करें भवानी राजपूत ने, इन्होंने भी एक ही मुकाबला, लास्ट मुकाबला जो खेला था उसमें सात रेड पॉइंट अपने नाम किए, दोनों ने काफी अच्छा काम किया था लास्ट मुकाबले में। आशु सिंह ने दो टेकल पॉइंट लाकर दिए थे। सुरेंद्र गिल ने एक में अभी तक एक मुकाबला खेला है, हालांकि सुरेंद्र गिल अच्छे प्लेयर है, अच्छे रेडर है, लेकिन लास्ट मैच में इनकी लय बिल्कुल ना तो इनकी लय नजर आई थी ना भरत हुड्डा की। तो इन दोनों को काफी लोग अपनी टीम से आज अवॉइड करके चलेंगे, नहीं लेंगे अपनी टीम में, क्योंकि लास्ट जो मैच हुआ था उसमें बिल्कुल भी अच्छा प्रदर्शन नहीं था, स्पेशली भरत हुड्डा का तो बिल्कुल भी खराब प्रदर्शन देखने को मिला था। फिर हम बात करें यहाँ से सुमित की, बहुत बेहतरीन डिफेंडर है ये इस टीम के। लास्ट मैच में दो टेकल पॉइंट इन्होंने अपने नाम किए, वहीं पर विवेक इनका ज्यादा रोल रहा नहीं था। तो ये तो हुई स्टार्टिंग सेवन की बात। अब थोड़ा सा हम एनालिसिस देख लेते हैं फ्रेंड्स। जब यहाँ से जय भगवान जब रेडिंग करने आएंगे तो इनके सामने जो होंगे वो होंगे सुमित। यहाँ पर बहुत बेहतरीन डिफेंडर है सुमित, और यहां से आएंगे आशु सिंह। तो दो जब बेहतरीन डिफेंडर मिलेंगे, और यहीं पर शाहुल कुमार जो कि भैया बहुत ही बढ़िया डिफेंडर कहे जाते हैं, जब तीनों की तिगड़ी जब मिल जाएगी तो भैया जय भगवान के चलने के चांसेस बहुत कम यहां पर हो जाते हैं। फिर हम बात कर ले प्रदीप नरवाल और अजिंक्य रहाणे, कबड्डी किंग और अजिंक्य सॉरी अजिंक्य पवार का क्रिकेट में कहा आ गया मैं, तो यहाँ पर प्रदीप नरवाल अजिंक्य पवार दोनों बहुत बेहतरीन, स्पेशली प्रदीप नरवाल तो हम सभी जानते हैं कबड्डी किंग है, तो अजिंक्य रहाणे का लास्ट सीजन में प्रदर्शन अच्छा रहा था। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये दोनों जब यहाँ से रीडिंग करेंगे तो इनके सामने शाहुल कुमार होंगे और वहीं पर होंगे सुमित। सुमित और शाहुल जो इस सीजन में मैं मुझे लग रहा है कि अच्छा काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर कड़ी टक्कर हमें देखने को मिलेगी। और प्रदीप नरवाल की अगर फॉर्म की बात करूँ तो उस लेवल की नजर इस सीजन में नहीं आ रही और ना ही अजिंक्य पवार की फॉर्म उस लेवल की नजर आ रही है। तो भैया कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि शाहुल कुमार और सुमित स्पेशली बहुत अच्छे पॉइंट लाकर दे सकते हैं और जय भगवान के चलने के चांसेस थोड़े से मुझे कम नजर आते हैं, एवरेज प्रदर्शन ये देकर जा सकते हैं। फिर हम बात कर लेते हैं, यहाँ पर मैं थोड़ा हाईलाइट करना चाहूंगा, अगर आप यूपी के फेवर में टीम बना रहे हो तो भरत हुड्डा और सुरेंद्र गिल आपके लिए ग्रैंड लीग पिक बन सकते हैं, ग्रैंड लीग में जरूर लीजिएगा इस इन दोनों प्लेयर को। फिर हम देखें यहाँ से कुछ सब्स्टिट्यूट प्लेयर के बारे में, तो भैया लास्ट मैच में जो खेले थे वो खेले थे रेजा, जिन्होंने तीन टेकल पॉइंट अपने नाम किए थे। वहीं पर हितेश भी आए थे सब्स्टिट्यूट होकर, जिन्होंने एक टेकल पॉइंट अपने नाम किया था। और भैया केशव को भी मौका मिला था क्योंकि दूसरे जो बड़े प्लेयर हैं वो नहीं चल पाए थे लास्ट मुकाबले में। अगर लास्ट सीजन की मैं यहाँ पर बात करूं तो लास्ट सीजन के भी हम एक एक प्लेयर यहाँ पर देखेंगे, जिससे आपको आइडिया लग जाए कि कौन सा प्लेयर किस तरह की फॉर्म से गुजर रहा है। यहां पर मैं डबल क्लिक करके भी बताऊंगा कि कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं है। भवानी राजपूत की बात करूं, लास्ट सीजन इनके लिए अच्छा नहीं था, 20 मैचों में सिर्फ बासठ रेड पॉइंट इन्होंने अपने नाम किए थे। सुरेंद्र गिल की अगर बात करूं, लास्ट सीजन में 10 मैचों में इन्होंने सत्तासी रेड पॉइंट अपने नाम किए थे, दस चार सुपर टेन भी चढ़े थे, बहुत अच्छी लाइन में नजर आए थे। फिर भरत हुड्डा की बात करें, अठारह मैचों में एक सौ तीन रेड पॉइंट इन्होंने लाए थे, लेकिन हाँ प्रदर्शन उस लेवल का नहीं कह सकता हूँ, एक एवरेज प्रदर्शन जरूर कह सकता हूँ। आशु सिंह अच्छे अनुभवी डिफेंडर है, अठारह मैचों में बीस टेकल पॉइंट इन्होंने लास्ट सीजन में लाकर दिए थे। फिर हम बात करें जो इंपॉर्टेंट है उन्हीं की मैं बात करूंगा, उन्हीं को मैं हाईलाइट करूंगा। शाहुल कुमार की अगर मैं बात करूं, लास्ट सीजन में इक्कीस मुकाबलों में उनचालीस टेकल पॉइंट इन्होंने अपने नाम किए। सुमित की अगर मैं बात करूं तो बाईस मैचों में इकसठ टेकल पॉइंट अपने नाम किए। डबल क्लिक का मतलब ये है कि ये प्लेयर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं इस मैच में। फिर हम बात करें यहां से गगन गौड़ा के बारे में, लास्ट मैच में, लास्ट मैच का मतलब लास्ट सीजन में तेरह मुकाबलों में बानवे रेड पॉइंट इन्होंने अपने नाम किए। फिर हम देखें यहाँ से तो बाकी तो मुझे कोई खास प्रदर्शन नजर नहीं आ रहा, लेकिन थोड़ा सा मैं रेजा को हाईलाइट करना चाहूंगा, ग्रैंड लीग पिक आपके लिए बन सकते हैं। लास्ट सीजन में छह मुकाबलों में सत्रह टैकल पॉइंट और पहले वाले मुकाबले में भी इन्होंने अच्छा काम किया है। अब मैं सामने वाली टीम से बात कर लेता हूँ। सामने वाली टीम से अगर हम पॉसिबल स्टार्टिंग सेवन देखें और देखें कि सामने वाली टीम से अगर हम इस टीम को कंपेयर करें कि कौन सी टीम जीत सकती है, तो एक एक चीज देखेंगे। वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, नहीं किया है लाइक तो। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आते हैं सौरभ नांदल, बहुत बड़ा डिफेंडर है, दो मैचों में छह टेकल पॉइंट अपने नाम ये कर चुके हैं। फिर यहाँ से नितिन रावल की मैं बात करता हूँ, नितिन रावल ने दो मैचों में पांच टेकल पॉइंट, तो भैया दोनों जो मेन डिफेंडर है, मतलब यहाँ पर जो दिख रहे हैं डिफेंडर के तौर पर खेल रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। फिर हम बात करें अजिंक्य पवार फ्लॉप नजर आए हैं, दो मैचों में सिर्फ आठ रेड पॉइंट इन्होंने लाए हैं, हालांकि लास्ट मैच में फिर भी अच्छा काम था। सुरेंद्र सिंह दो मैचों में सात टेकल पॉइंट अपने नाम है, तो नितिन रावल अच्छा काम कर रहे हैं, सौरभ नांदल अच्छा काम कर रहे हैं, सुरेंद्र सिंह अच्छा काम कर रहे हैं। प्रतीक ने दो मैचों में चार पॉइंट दिए हैं, तो भैया प्रतीक का भी काम अच्छा दिखा है डिफेंस में। प्रदीप नरवाल दो मैचों में बारह रेड पॉइंट इनके नाम है। जय भगवान ने दो मैचों में सिर्फ छह, तो रेड पॉइंट तो नजर अच्छे नहीं आ रहे हैं क्योंकि इनका भी काम कोई खास नजर नहीं आया है और ना ही अजिंक्य पवार का नजर आया है अभी तक। अगर रेडिंग की हम बात करें तो सुरेंद्र गिल और भवानी राजपूत जब इस तरफ से रेडिंग करेंगे तो यहां पर होंगे नितिन रावल, यहां से एडवांस टैकल करने के लिए आएंगे वो आएंगे सौरभ नांदल, और यहां से सुरेंद्र सिंह भैया बहुत ही कमाल और बहुत एडवांस आ जाते हैं कभी-कभी तो सुरेंद्र सिंह। तो यहां पर सौरभ नांदल सुरेंद्र सिंह को पॉइंट्स मिलने के चांसेस काफी ज्यादा हाई हो जाते हैं। वहीं पर सुरेंद्र गिल और भवानी राजपूत इनका प्रदर्शन कहीं ना कहीं एवरेज मुझे नजर आता है क्योंकि डिफेंस काफी कमाल का मुझे यहाँ पर नजर आ रहा है। अगर यहाँ से भरत हुड्डा अगर यहाँ से रेडिंग करते हैं, ज्यादा मान के चलते हैं, तो भैया सामने सौरभ नांदल खड़े होंगे। भरत हुड्डा तो वैसे भी फॉर्म में नजर नहीं आ रहे थे, हाल हाव भाव से कुछ अच्छी लाइन नजर नहीं आ रही थी लास्ट मैच में, तो वहीं पर यहाँ से प्रतीक आएंगे तो भैया भरत हुड्डा के भी चलने के चांसेस 50-50 हो जाते हैं। इस बात को नोट कीजिएगा। स्पेशली ये जो मुकाबला है मैं ये कह सकता हूँ शॉर्ट में अगर मैं बात करूं तो डिफेंडरों पर यह मुकाबला हो सकता है, रेडर का ज्यादा रोल शायद ना रहे, डिफेंडरों का बोलबाला इस मैच में हो सकता है। फिर यहां से हम देखें सुशील खत्री लास्ट मैच में सब्स्टिट्यूट होकर आए थे, तीन रेड पॉइंट अपने नाम किए थे। फिर यहां से जतिन ने एक मैच खेला है, तीन रेड पॉइंट दिए हैं, बाकी का तो ज्यादा रोल रहा नहीं है। फिर हम बात करें एक एक प्लेयर के बारे में और डबल क्लिक करके अगर हम देखें कि कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, तो यहां से डबल क्लिक का मतलब मेरे वीडियो में है कि भैया वो प्लेयर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो यहाँ से प्रदीप नरवाल जो कबड्डी किंग कहे जाते हैं, लास्ट सीजन में सत्रह मुकाबलों में 122 रेड पॉइंट अपने नाम किए थे। अजिंक्य पवार ने 21 मैचों में 124 रेड पॉइंट अपने नाम किए थे। हालांकि दोनों टीम के मेन रेडर कह सकते हैं इस सीजन में। फिर जय भगवान की बात आती है, इन्होंने 13 मैचों में सिर्फ सैंतालीस रेड पॉइंट किए थे। सुरेंद्र सिंह बहुत ही कमाल के डिफेंडर है, 18 मैचों में 31 टेकल पॉइंट और इस सीजन में अभी दो मैचों में ही कमाल कर रहे हैं, कर दिया इन्होंने। प्रतीक गुलिया अभी अच्छा काम कर रहे हैं, ला, लास्ट सीजन में भी अच्छा काम था, तेरह मैचों में 27 टेकल पॉइंट, तो कहीं ना कहीं मस्ट पिक प्लेयर बन जाते हैं। फिर बात आती है सौरभ नांदल की, 21 मैचों में उन पचास टेकल पॉइंट हैं इनके नाम। फिर यहाँ से हम बात करें नितिन रावल के बारे में, 22 मैचों में 35 टेकल पॉइंट, तो भैया काम तो इनका भी अच्छा है, चारों के चारों डिफेंडरों का काम अच्छा नजर आ रहा है। फिर यहाँ से मैं बात करूँ तो कोई खास ऑप्शन मुझे नजर नहीं आता। चार मैंने डिफेंडर, क्योंकि मुझे लग रहा है ये मैच डिफेंडरों पर ज्यादा खेला जा सकता है, लेकिन अगर आप रेडर पर ध्यान देंगे तो इनका काम भी हम कह सकते हैं एवरेज इस प्रदर्शन इस मैच में हो सकता है। फिर हम बात कर लेते हैं यहाँ से टॉप फैंटेसी प्लेयर के बारे में कि कौन से प्लेयर आपके लिए टॉप फैंटेसी पिक बन सकते हैं। बेंगलुरु बुल्स से प्रदीप नरवाल, सौरभ नांदल और भैया सुरेंद्र सिंह, ये तीन प्लेयर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। यूपी से सुरेंद्र गिल, सुमित और शाहुल कुमार, ये मतलब तीन और तीन छह प्लेयर तो मैंने आपको बता ही दिए, बाकी मैंने एक दो प्लेयर आपको वैसे ही सजेस्ट कर दिए, तो आप सात प्लेयर लेकर बेहतरीन अपनी फैंटेसी की टीम बनाकर चल सकते हैं। बाकी टीम तो मैं देने वाला ही हूँ। चलिए मेरी टीम भी देखते हैं। तो दोस्तों जैसा कि हमने अभी तक एनालिसिस में समझा कि भैया डिफेंडरों का बहुत बड़ा रोल इस मैच में हो सकता है। डिफेंडर भी आप देखोगे सौरभ नांदल है, यहाँ पर सुरेंद्र सिंह है जो कि बेंगलुरु बुल्स के दोनों डिफेंडर बहुत कमाल के नजर आते हैं, वहीं पर सुमित और शाहुल कुमार। तो डिफेंडरों पर यह मैच खेला जा सकता है ऐसा मुझे लग रहा है। डिफेंडरों पर खेला जा सकता है मतलब ज्यादा से ज्यादा डिफेंडरों का रोल रह सकता है। फिर हम बात करें यहाँ से तो बाकी तो कोई खास ऑप्शन है नहीं, तो चारों के चारों मेन डिफेंडर मैं अपनी टीम में लेकर चलूंगा। ऑलराउंडर मैंने सिर्फ एक लिया है, लेकिन यहाँ पर ऑलराउंडर में तीन बहुत अच्छे ऑप्शन है। पहले तो प्रतीक को हमने लिया है, दूसरा आशु सिंह का अच्छा ऑप्शन है, तीसरा यहाँ पर नितिन रावल का अच्छा ऑप्शन है। तीनों में से आप किसी को भी लेकर चल सकते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है प्रतीक का रोल प्रतीक का रोल थोड़ा अच्छा रह सकता है, लेकिन आशु सिंह एक बेहतरीन कह सकता हूं कि अनुभवी डिफेंडर और नितिन रावल भी एक अनुभवी प्लेयर है। ऑलराउंडर डिफेंडर का मतलब ऑलराउंडर्स हम देख रहे हैं, लेकिन डिफेंडर मान के मैं इनको फिलहाल चल रहा हूँ। फिर दो मैंने यहाँ से रेडर लिए हैं, जिसमें अजिंक्य पवार और हमने लिया है प्रदीप नरवाल को। अजिंक्य पवार सिर्फ चौवालीस परसेंट लोगों की टीम में है। अब फ्रेंड्स अगर मैं लास्ट सीजन की कुछ बात करूं तो यहाँ पर सुरेंद्र गिल और भरत हुड्डा जैसे अगर पिछले दो एक दो सालों की बात करूं तो ऐसे प्लेयर को हम बिल्कुल ड्रॉप नहीं कर सकते। तो एक टीम आप ऐसी बनाइएगा यूपी के फेवर में जिसमें भरत हुड्डा और सुरेंद्र को लीजिएगा, क्योंकि लास्ट मैच में क्या हुआ वो मायने नहीं रखता है। फिर हम बात करें भवानी राजपूत है, जय भगवान जो एक परसेंट लोगों की टीम में भी नहीं है, रिस्की वाली टीम में ही लीजिएगा। कप्तान उपकप्तान देख लेते हैं। कप्तान जो मेरे होंगे वो होंगे सुरेंद्र सिंह, उप कप्तान मेरे होंगे वो होंगे सौरभ नांदल। नोट करने वाली बात यह है कि दोनों मैंने बेंगलुरु बुल्स के डिफेंडर लिए हैं। अगर यूपी के फेवर में बना रहे हो तो भैया शाहुल और सुमित को आप कप्तान उप कप्तान बनाकर चल सकते हो। रेडर को मैं आज नहीं बनाऊंगा क्योंकि रेडर पर भरोसा मुझे कम ही आज नजर आता है। चलिए टीम का प्रीव्यू देखते हैं। दोस्तों मेरी जो टीम है कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। आप देख रहे हो मेरी जो टीम है बेंगलुरु बुल्स के फेवर करते हुए नजर आएगी, जैसा कि सौरभ नांदल को हमने लिया है, सुरेंद्र सिंह को हमने लिया है, प्रतीक हमारी टीम में आ गए, अजिंक्य पवार और यहाँ पर प्रदीप नरवाल। फिर हमने सामने वाली टीम से सिर्फ दो ही प्लेयर लिए हैं, वो लिए हैं हमने सुमित और शाहुल को। इन दोनों को भी आप कप्तान कप्तान बनाकर चल सकते हैं, लेकिन कब, जब आप यूपी के फेवर में टीम बना रहे हो तो यहाँ पर आप सुरेंद्र गिल को जरूर लीजिएगा। उसके बाद भरत हुड्डा का भी बहुत अच्छा ऑप्शन है, एक टीम आप यूपी के फेवर में भी जरूर बनेगा। फाइनल टीम टेलीग्राम पर आएगी, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर फॉलो कीजिए और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you very much.